आज में आई थी अपने फ्रेंड के गर पे तो हुआ यूँ था कि थी हमारे बच्चों के एक्जाम्स तो हमने क्या किया बच्चों को छोड़ दिया उनके एक्जाम सेंटर पर और हम आगे इनके घर पे जो था वहां से काफी पास तो बस इनके घर का जो व्यू था बहुत ही सुन्दर था साथ ही अगर आप देखोगे यहाँ पर इन्होंने अपनी बालकनी को कितने अच्छे से डेकोरेट करके रखा है विद ब्यूटिफल प्लांट्स आपको हर तरह के प्लांट्स दिखेंगे मैंने घर के अंदर का व्यू तो नहीं बताया आपको अदरवाइस घर पे भी बहुत अच्छे चे प्लांट्स इन्होंने बना के रखें नया एक्सपरिमेंट यह जो साचाप अब जाप होता है न दोसा चाप दोसा चाप इसको डोसा चाप कहेंगे मसाला डोसा चाप यह हुता फॉम चाप अभी ने छोटा छोटा बनाएं इसको बच गाई इसको गर्म अगरम खाके ना मज़ा बहुत आ गया था तो हमने फिर से एक और खाया ऐसा नहीं कि बस हाँ एक हो गया तो पेंट भर गया नई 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 वह एक्च्छी क्या जल्दी जल्दी जादा के चक्कर में मुझे लग रहा था उस लोगों के तवेतों होते हैं बड़े-बड़े ऐसे करो जाए इस क्या भावे आपके घर आपके बिचारी उसी से काम करवाया आप में मीनल्स किचिन इस्पेशल पर भी काम पे लगा लेते है है ना यह भी मैंने बाच्छा गुल्द तो यह हमारा तवा डोसा तई रहे हो गया है नहीं अभी मस्टिका खाने के बार्टी सिर्फ चटोरी मीनल्स कि चटोरी ममी नहीं ममी चटोरी है मीनल नहीं है अच्छा सही बाद ममी तो है इसके उपर दो खाने इस दाते है अभी बाच्छी बनाएं देखने का भी सुझ रहे है तो खूब सारी मस्ति और ठाकों के साथ हमने अपना टाइम निकाला और उसके बाद हम आ गए बच्चों के साथ घर पर मैंने बनाई थी मैंगो आइस्क्रीम बच्चे को दी आइस्क्रीम और यह हो गया हमारा आज का दिन पूरा अगर आपको वीडियो पसंद आया तो सब्सक्राइब कीजिए और बिल्कुल जुड़े रही है मेरे साथ और भी वीडियो के लिए